हाँ तो hello brilliant students, class nine physics से चैप्टर आपका है, चल रहा है मोशन। तो डियर स्टूडेंट्स, इस मोशन चैप्टर में हम आपको लेकर आए हैं आज system of units. System of units में एक एक टर्म है एसआई। तो एसआई का फुल फॉर्म क्या होता है? इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, यानी पूरे अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में मात्रक, अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर मात्रक किसी क्वांटिटी का क्या होगी। तो इसका पता चला 1960, यानी 1960 में इस एसआई सिस्टम का 1960 में प्रोवाइड हुआ। एक बैठक बैठी थी 1960 में, और ये इस सिस्टम के यूनिट्स को, जितने भी क्वांटिटी है उनकी यूनिट को कैसे रिप्रेजेंट किया गया, किस सन में बताया प्रोवाइड हुआ, तो 1960 में प्रोवाइड हुआ। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Basic unit की। किसकी बात करते हैं? Basic unit की, Basic units. तो डियर स्टूडेंट्स, Basic unit क्या है? There are seven types of units: mass, length, time, electric current, temperature, amount of substance etcetera. मैं अभी बताता हूँ, ब्लैक बोर्ड पर सारा कुछ लिख दूंगा। पहले आप देखिए Basic unit की बात की जाती है। Basic unit के पहले टर्म होता है फंडामेंटल यूनिट्स। क्या टर्म आता है? Fundamental units, fundamental units. Fundamental units कितने होते हैं? How many funda, how many types of fundamental units? There are three types: mass, length and time. ये तीनों क्वांटिटी क्या है? फंडामेंटल क्वांटिटी है। मास की यूनिट क्या होती है? केजी यानी किलोग्राम। क्या होता है? किलोग्राम। और लेंथ की यूनिट क्या होती है आपका? तो मीटर होता है। टाइम की यूनिट क्या होती है? तो सेकेंड होती है। ये तीनों क्वांटिटी हैं। ये क्या है? एक क्वांटिटी है, क्वांटिटीज हैं, और ये तीनों क्या हैं? इन तीनों क्वांटिटी के आपके पास क्या लिख दिया गया? एक यूनिट लिख दिया गया। तो Basic unit की बात किया जाए इंटरनेशनल सिस्टम में क्या चर्चा है इसका, तो सबसे पहले हम लिखते हैं Basic unit की बात करते हैं। Basic unit के पहले हमने एक टर्म बताया कि फंडामेंटल यूनिट कितने टाइप्स के होते हैं। तो फंडामेंटल यूनिट्स आपके थ्री टाइप्स के होते हैं। कौन कौन? मास, लेंथ एंड टाइम। द्रव्यमान, दूरी और समय। द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम, दूरी का मात्रक मीटर और समय का मात्रक सेकेंड होता है। ठीक है, अब Basic unit बाद टर्म आता है, Basic unit के बाद आप टर्म आएगा derivedunits. तो इन baseunits के हेल्प से जो फार्मूला आएगा और उसकी यूनिट लिखेंगे आप, तो उसी को आप क्या कहेंगे, derivedunits बोलेंगे। जैसे यहाँ पर टर्म है फर्स्ट, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ क्वांटिटीज। क्या लिख रहा हूँ? क्वांटिटीज। ठीक है, क्वांटिटीज, ये क्वांटिटीज हो गए। दूसरा हम लिखेंगे क्या, यहाँ पर यूनिट या सिंबल लिख लें। क्या लिख लें? सिंबल। ये हो गया सिंबल। किस क्वांटिटी को किससे आप क्या करेंगे, रिप्रेजेंट करेंगे। उसके बाद हो गया यहाँ पर यूनिट्स। क्या हो गया? यूनिट्स। अब इस यूनिट को, यूनिट का सिंबल क्या है, यहाँ यूज करेंगे। ठीक है, सिंबल, यूनिट्स ऑफ सिंबल। तो फर्स्ट हम लेते हैं मास। फर्स्ट क्या ले लिया हमने? मास। सेकेंड क्या लेंगे? लेंथ। सेकेंड लेंथ लेंगे। थर्ड क्या लेंगे? टाइम। और फोर्थ क्या लेंगे? टेम्परेचर। फोर्थ क्या हो गया? टेम्परेचर। फिफ्थ क्या हो जाएगा? Electric current, electric current. Six क्या हो गया? Intensity of illumination, intensity of illumination, intensity of illumination. Seventh हो जाएगा amount of substance, amount of substance, amount of substance. तो ये सेवन टाइप्स की यूनिट है, इसे आप नोट करें। सेवन क्वांटिटीज का हमने क्या लिखा, नाम लिखा डियर स्टूडेंट्स। आइए अब देखिए, यह पहला क्वांटिटी क्या है? मास है। क्या है? मास है। तो मास को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? मास को किससे रिप्रेजेंट करते हैं डियर स्टूडेंट? तो मास के लिए हम क्या लिखते हैं? यम लिखते हैं। और मास की यूनिट क्या होगी? तो किलोग्राम होगी। क्या होगी? किलोग्राम होगी। अब इस किलोग्राम के लिए सिंबल क्या लिखते हैं? तो केजी लिखते हैं। किलोग्राम के लिए सिंबल क्या लिखते हैं? तो केजी लिखते हैं। दूसरा टर्म आ गया आपका लेंथ। तो लेंथ की यूनिट, लेंथ को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल एल से। इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? मीटर। लेंथ की यूनिट क्या हो जाएगी? मीटर। और इसके लिए सिंबल के लिए हम क्या यूज करते हैं यूनिट में? यूनिट ऑफ सिंबल। यहाँ लिख देता हूँ units of symbol, units of symbol, Units of symbol. अब आ गया आपके पास टाइम। तो टाइम को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? स्मॉल टी से। इसकी यूनिट क्या होती है? सेकेंड। क्या होती है इसकी यूनिट? सेकेंड। सिंबल के लिए क्या लिख देते हैं? यस। टेम्परेचर को किससे रिप्रेजेंट करेंगे आप? टी से। इसकी यूनिट क्या होगी टेम्परेचर का? केल्विन होगी। क्या होगी टेम्परेचर का यूनिट? तो केल्विन होगी। टेम्परेचर की यूनिट क्या होगी? केल्विन होगा। टेम्परेचर की यूनिट केल्विन। इसको यूनिट के लिए सिंबल क्या यूज करते हैं? के। अब आपके पास आ गया फिफ्थ इलेक्ट्रिक करंट। क्या आ गया? इलेक्ट्रिक करंट। तो इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? आई से। इसकी यूनिट क्या होती है? एम्पियर। यूनिट क्या होती है? एम्पियर। शॉर्ट फॉर्म में क्या लिखेंगे? इसका सिंबल ए लिखेंगे। सिक्स क्या हो गया? Intensity of illumination. Intensity of illumination को किससे रिप्रेजेंट करते हैं? कैपिटल एल से। कैपिटल एल से कैपिटल इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनेशन। चलिए इसको इलेक्ट्रिक करंट को हमने किससे रिप्रेजेंट किया है? आई से। इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनेशन को किससे रिप्रेजेंट कर दें हम लोग, बताइए। इलेक्ट्रिक करंट को तो हमने रिप्रेजेंट किया आई से, इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनेशन को और लेंथ को किससे? स्मॉल एल से मेजर कर लीजिए, बना लीजिए। और इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनेशन को कैपिटल एल से रिप्रेजेंट करना। इसकी यूनिट क्या होती है? तो कैंडिला होती है। क्या होती है? कैंडिला होती है। क्या होगी? कैंडिला। इसके लिए सिंबल क्या लिखेंगे? C D. Amount of substance को हम लोग क्या लिखते हैं? एन, एन, स्मॉल एन। और इसकी यूनिट क्या होती है? मोल। क्या होती है? मोल। और इसके लिए कोई सिंबल नहीं है तो यहाँ हमने नोट किया। अब बात आती है टर्म derivedunits की। किसका टर्म आता है? Derivedunits। तो derivedunits क्या है? जैसे स्पीड, जैसे आप ले लें एग्जाम्पल में क्या ले लेंगे? स्पीड। तो स्पीड इज इक्वल टू क्या होता है? Distance upon time. Speed is equal to आपका फॉर्मूला क्या होता है? Distance upon time. तो यह स्पीड ये is equal to distance upon time. Distance की यूनिट क्या होगी? मीटर। और टाइम की यूनिट क्या होगी? सेकेंड। टाइम की यूनिट क्या होगी? सेकेंड। तो यह सेकेंड और मीटर क्या है? Basic unit है। तो यहाँ पर यह Basic unit से ही फ-, जो फ-, Basic unit से जो यूनिट आएगा डिराइव करने के बाद, चाहे मल्टीप्लाई करें या सब्ट्रैक्शन करें, डिवाइड करें, तो जो यूनिट आएगा उसे हम बोलते हैं derivedunits। लेकिन इसको डिराइव नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो speed is equal to distance upon क्या है आपका? टाइम। तो इसकी यूनिट क्या हो जाएगी? मीटर पर second, metre per second. अगर आप ले लेते हैं acceleration, acceleration the rate of change in velocity is known as acceleration, the rate of change in velocity is known as acceleration, यानी डेल्टा वी अपान फॉर्मूला क्या होगा, टी। तो ये velocity metre per second upon second, यानी मीटर पर सेकेंड का क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। देखिए मीटर, मीटर लेंथ की यूनिट क्या होती है, मीटर, इसके लिए यूनिट के लिए सिंबल क्या है, एम, और सेकेंड टाइम की यूनिट क्या होती है, सेकेंड, इसका सिंबल क्या है, यस। तो इसलिए हमने लिखा मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। अगर हम ले लेते हैं फोर्स, क्या ले लेते हैं फोर्स, तो फोर्स इक्वल टू क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। मास की यूनिट क्या होगी, केजी, और एक्सेलरेशन की यूनिट क्या हो जाएगी, मीटर पर सेकेंड का स्क्वायर। तो इस तरह से अगर आपको डिराइव यूनिट पूछता है, डिराइव यूनिट कौन-कौन है, तो इस तरह से इटसेट्रा क्या लिख सकते हैं, इटसेट्रा, ठीक है। और ये क्या है आपके पास, Basic unit है। ये क्या है आपके पास, फंडामेंटल यूनिट्स है। यह कब प्रोवाइड हुआ, 1960 में। एसआई का फुल फॉर्म क्या होता है, international system of unit. International system of unit किस, अ, ईयर में प्रोवाइड किया गया, तो 1916 में इसकी बैठक हुई, वहीं पर बैठक हुई और उसके बाद इसका प्रोवाइड हुआ, ठीक है। फंडामेंटल यूनिट कितने होते हैं, 3 types, mass, length and time. Basic unit कितने होते हैं, 7 types. There are 7 types, mass, length, mass, length, time, temperature, electric current, intensity of illumination, amount of substance. Mass के लिए यूनिट क्या होगा, किलोग्राम। लेंथ की यूनिट क्या होगी, मीटर। टाइम की यूनिट क्या होगी, सेकेंड। टेम्परेचर की यूनिट क्या होगी, केल्विन। इलेक्ट्रिक करंट की यूनिट क्या होगी, एम्पियर। इंटेंसिटी ऑफ इल्यूमिनेशन की यूनिट क्या होगी, कैंडिला। अमाउंट ऑफ सबस्टेंस की यूनिट क्या होगी, मोल। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। It's okay, bye.